नमस्कार दोस्तों, मैं आपको बताऊँगा टिटहरी पक्षी के बारे में। टिटहरी पक्षी क्या अपने अंडे पारस पत्थर से तोड़ती है? टिटहरी पक्षी क्या कहीं से पारस पत्थर लेकर के आती है? टिटहरी पक्षी क्या आपको एक दिन में करोड़पति बना सकती है? क्या है इसकी सच्चाई? आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो मित्रों, आप सभी से आग्रह है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। मित्रों, टिटहरी पक्षी जो है कभी भी अपने अंडे को पारस पत्थर से नहीं तोड़ता है। जी हाँ दोस्तों, और ना ही टिटहरी पक्षी कहीं से पारस पत्थर लेकर के आता है। टिटहरी पक्षी केवल और केवल अपने अंडे को अपने चोंच से तोड़ते हैं और इनके अंडे कई बार प्राकृतिक रूप से टूट जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जब अंडों में दरार आ जाती है और बच्चा अंडे में पड़ा पड़ा बड़ा होने लग जाता है, तब अंडा टूट जाता है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं टिटहरी पक्षी जो है अपने अंडे को पारस पत्थर से नहीं तोड़ता है। जी हाँ दोस्तों, और टिटहरी पक्षी अपने अंडे को पारस पत्थर से तोड़ ही नहीं सकता। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जो पारस पत्थर होता है वह थोड़ा भारी होता है और टिटहरी पक्षी जो है अपने मुंह पर पारस पत्थर को नहीं दबा सकती। जी हाँ दोस्तों, यानी कि अपनी चोंच पर टिटहरी पक्षी नहीं दबा सकती और चोंच में दबा करके अंडे को नहीं तोड़ सकती। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं, यह केवल और केवल लोगों को पागल बनाने वाली बात है। तो आप ऐसे लोगों की बातों पर ना आए। टिटहरी पक्षी जो है अपने अंडे को पारस पत्थर से नहीं तोड़ती है और जो इनके अंडे होते हैं प्राकृतिक रूप से टूटते हैं और अपने चोंच से भी तोड़ती है यह पक्षी अपने अंडे को। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है दोस्तों, और किसी की बातों पर ना आए। और यह जो पक्षी होता है बहुत ही सुंदर होता है दिखने में और प्रकृति का संतुलन बनाए रखने में इसका बहुत बड़ा योगदान है। तो मित्रों, इस पक्षी को परेशान ना करें और हो सके तो दोस्तों इस पक्षी को संरक्षण दें और इस पक्षी के बारे में लोगों को जागरूक करें और उनको बताएं कि जो लोग यूट्यूब पर बातें फैला रहे हैं कि टिटहरी पक्षी आपको करोड़पति बना सकती है, यह केवल और केवल एक कोरी कल्पना है और इसके ऊपर विश्वास करने योग्य नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो आप सभी से अनुरोध है कि जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक यह सच्चाई पहुंचे। और मित्रों, यह जो पक्षी होता है इसकी सात प्रजातियां होती हैं अलग-अलग रंगों में, ठीक है। लेकिन जो उत्तर भारत में जो टिटहरी पक्षी पाया जाता है यह थोड़ा बड़ा होता है साइज में और इसकी कई छोटी प्रजातियां भी हैं और कई बड़ी भी हैं अलग-अलग रंग और रूप में।
और यह हमारे पर्यावरण का रक्षक भी कहा जाता है और इसका हमारे पर्यावरण में संतुलन बनाए रखने में बहुत बड़ा योगदान है। तो दोस्तों, हमें इस तरह के पक्षियों को परेशान नहीं करना चाहिए और किसी की झूठी बातों पर नहीं आना चाहिए और हमें अपने पर्यावरण को बचाने के लिए पहले से ही प्रयत्न करने चाहिए। तो दोस्तों, यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, घंटी ज़रूर दबाएँ ताकि आपको हमारी इसी प्रकार की वीडियो समय पर मिलती रहे। आपने हमारी वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों, और नेक्स्ट टाइम पर हम फिर से एक वीडियो लेकर के आएँगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।